अस्सलाम वालेकुम students, welcome to Infinite Plus। आज के इस Lecture में हम दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस या दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को डील करने वाले हैं, जिसमें से फर्स्ट क्वेश्चन है let n be the set of all positive integers for each n belongs to N, let a n is equal to n into n plus 1, n plus 2, so on, then show that the collection tau is equal to phi a1, a2, a3, so on is a topology on N. Second question या second concept ये है, for any non-empty set X and A is subset of X, then show that the collection tau is equal to phi A, A complement and X is a topology on X. तो पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन को डील करते हैं या फर्स्ट क्वेश्चन को हम समझते हैं। देखिए स्टूडेंट, फर्स्ट क्वेश्चन में हमें यह कहा गया है हमारे पास एक जनरल सेट है ए एन, वो क्या है n into n plus one, n plus two, so on. Okay, अब ये जो n है ये बेसिकली नेचुरल नंबर से बिलोंग कर रहा है। हमने शो करना है कि ये जो टा है, टा इसमें गिवन है collection phi a one, a two, a three, so on is a topology on N. हमने इस टा को topology बनाना, बताना है या बनाना है। देखें डियर स्टूडेंट, पहले तो हम इसमें ये जो a one, a two, a three है इनको ज़रा देख लेते हैं कि ये हमारे पास किस तरह के नंबर्स आ रहे हैं। Let a one, a one का मतलब ये होगा कि हम n की जगह पे 1 पुट करेंगे। तो जब हम यहाँ पे n की जगह पे 1 पुट करेंगे हमारे पास क्या आएगा, 1 2 3 सो ऑन। ओके, यानी जब हम n is equal to 1 put करते हैं तो हमारे पास a1 आ जाता है 1 2 3 सो ऑन। सिमिलरली जब हम n की जगह पे 2 पुट करेंगे हमारे पास क्या आएगा, a2 इक्वल होगा वन, सॉरी 2 से स्टार्ट हो जाएगा। जब यहाँ पे 2 पुट करेंगे 2 3 4 सो ऑन, इस तरह के नंबर आएंगे 2 3 4 सो ऑन। सिमिलरली जब हम n की जगह पे 3 पुट करेंगे, n is equal to 3, तो हमारे पास क्या आएगा डियर स्टूडेंट रिजल्ट, हमारे पास आएगा a3 इक्वल होगा Three four five so on. जब हम यहाँ पे n की जगह पे थ्री पुट करेंगे तो सिमिलरली जब हम n पुट करेंगे तो हमारे पास n, आ, हमारे पास नंबर आना शुरू हो जाएंगे, आ, n into n plus one, n plus two, यानी कि यही हमारे पास जनरल सेट आ जाएगा। अब हमने शो करना है कि ये जो सेट है जिसमें इस तरह के एलिमेंट्स पड़े हुए हैं कि ये क्या ये सेट topology बना रहा है या नहीं बना रहा। चलें पहले हम इस पर चेक कर लेते हैं यूनियन की प्रॉपर्टी। लाजमी नहीं है कि आप पहले यूनियन की प्रॉपर्टी चेक करें, पहले आप इस पर यह देख सकते हैं क्या इसमें फाई और कंप्लीट सेट आ रहा है। फिर आप ये इस पर देख सकते हैं कि क्या इसमें जो है, यानी कि अगर इस पर फाई और कंप्लीट सेट आ रहा है तो फिर उसके बाद आप इसका यूनियन चेक कर लेते हैं, फिर उसके बाद आप इसका इंटरसेक्शन चेक कर लेते हैं। ज़रूरी नहीं है कि किसी प्रॉपर्टी को फर्स्ट चेक करें, यानी आप पहले फाई और एक्स को देख सकते हैं, पहले आप इस पर इंटरसेक्शन की प्रॉपर्टी चेक कर सकते हैं, या पहले आप इस पर यूनियन की प्रॉपर्टी देख सकते हैं। इसमें कोई मसला नहीं और कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए हम देखते हैं पहले इस पर यूनियन की property. First we check property of union. देखें अगर हम यूनियन लेते हैं A one union A two union A three so on, तो क्या रिजल्ट आएगा। देखें यूनियन बेसिकली फॉर एग्जांपल देखें स्टूडेंट, मेरे पास एक सेट है वन टू थ्री, दूसरा सेट है टू थ्री, तीसरा सेट है मेरे पास थ्री। अगर मैं इनका यूनियन लूं तो मेरे पास क्या आएगा, वन टू थ्री, यानी यूनियन में हमेशा बड़ा सेट आता है। तो इसीलिए इसी तरह हमारे पास ए वन जो है सबसे बड़ा सेट है, यानी उसमें वन टू थ्री है। अगला जो सेट आएगा उसमें टू से स्टार्ट होंगे एलिमेंट्स, उससे अगला सेट जो है उसमें थ्री से एलिमेंट्स स्टार्ट होंगे। इसी तरह अगर आप टेंथ लेते हैं तो उससे जो अगला सेट होगा वो टेन से स्टार्ट होगा, मतलब इससे अगला तो फोर से है, यानी कि अगर एन की जगह पर आप टेन रखते हैं तो आपका सेट टेन से स्टार्ट होगा। इसी तरह आप जो नंबर भी रखेंगे वो उसी से स्टार्ट होगा। तो इसी का मत, इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास अगर इन तमाम सेट्स का यूनियन लेते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, ए वन, यानी ए वन सबसे बड़ा सेट है। यानी जब आप यूनियन लेंगे वन टू थ्री सो ऑन या टू थ्री फोर सो ऑन, तो इसमें सबसे बड़ा सेट ए वन है, तो आपके पास इन तमाम का यूनियन क्या आ जाएगा, ए वन। अब आप देख सकते हैं कि ये जो ए वन है ये बिलोंग कर रहा है टा में। सो इसका मतलब ये हुआ यूनियन जो है, union union property hold on tau, या आप यूं कह सकते हैं tau is closed under union, ठीक है, यूनियन ऑफ आर्बिट्रेरी एलिमेंट्स या यूनियन ऑफ ऑल एलिमेंट्स, जो भी आप कह लें। अच्छा, इसके बाद हम चेक करते हैं इंटरसेक्शन। सेकंड प्रॉपर्टी है इंटरसेक्शन की। इंटरसेक्शन में हमेशा हमने फाइनाइट एलिमेंट्स को लेना होता है, ठीक है।
अब जब आप इंटरसेक्शन ऑफ फाइनाइट्स एलिमेंट्स लेंगे, हमेशा यूनियन में आपने आर्बिट्रेरी कलेक्शन को लेना होता है और इंटरसेक्शन में आपने फाइनाइट्स एलिमेंट्स को लेना होता है। जब आप इन एलिमेंट्स का इंटरसेक्शन लेंगे, देखें जस्ट फॉर एग्जांपल मैं इसको कह देता हूँ ए वन, ए टू और ए थ्री। जब हम इनका इंटरसेक्शन लेंगे तो हमारे पास क्या आएगा डियर स्टूडेंट, सबसे छोटा सेट है ना, यानी ए थ्री आ जाएगा। सिमिलरली जब आप A one intersection A two intersection A three so on intersection N लेंगे, यानी कि जो हमारा एन नंबर होगा वही बेसिकली हमारे पास इंटरसेक्शन की फॉर्म में आ जाएगा। यानी कि अगर हम यहाँ पे एक इंटरसेक्शन में लास्ट पे लिख देते हैं ए एन, तो हमारे पास जो सबसे लास्ट वाला नंबर है, यानी जिस तरह इसमें ए वन टू थ्री है, इसमें टू थ्री, उसमें थ्री है, तो जो लास्ट वाला इंटीजर है वही जो सेट है वही हमारे पास, यानी कि जो छोटा सेट होता है वही हमारे पास बेसिकली इंटरसेक्शन में आता है। तो अगर हम इस पर नंबर पुट करते जाएँ, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास सबसे लास्ट वाला जो, फॉर एग्जाम्पल हम लास्ट में पुट करते हैं टेन, वैसे हमने एन नंबर तक जाना है, फॉर एग्जांपल हम लास्ट में टेन पुट करते हैं तो इसमें जो लास्ट वाला सेट होगा वो टेन से स्टार्ट होगा। तो ऐसा कौन सा सेट होगा जिसमें सारे एलिमेंट्स कॉमन होंगे, तो वो टेन वाला सेट होगा। इसी तरह जैसे आप देख सकते हैं, एक है ए वन, एक है ए टू, एक है ए थ्री। अगर आप इनका इंटरसेक्शन लें तो आपका जवाब ये आएगा, यानी कि वो एलिमेंट जो सब में कॉमन है। इसी तरह अगर आप एन, अ, सेट्स का इंटरसेक्शन लेंगे तो जो आपको सब, अ, सबसे लास्ट यानी कि एन वाला सेट होगा वो आपके पास एज अ इंटरसेक्शन आएगा, और ए एन भी आपका टा में बिलोंग कर गया। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं tau is closed under intersection. तो टा आपका इंटरसेक्शन के क्रॉसपॉन्डिंग भी क्लोज हो गया, यानी कि इस सेट पर यूनियन की प्रॉपर्टी भी होल्ड कर गई है और इस सेट में इंटरसेक्शन की प्रॉपर्टी भी होल्ड कर गई है। अब हमने ये देखना है क्या इसमें फाई और कंप्लीट सेट एन है, यानी हमने इस सेट को बेसिकली topology शो करवाना है सेट ऑफ नेचुरल नंबर पर, और हमें नेचुरल नंबर का अच्छे से पता है। हमारे पास नेचुरल नंबर होता है स्टार्ट वन टू थ्री सो ऑन से। अब हमने यही चेक करना है क्या इस सेट में यूनियन अगर होल्ड करता है, इंटरसेक्शन होल्ड करता है, तो क्या इसमें फाई और कंप्लीट सेट आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। देखिए फाई तो इसमें ऑलरेडी बिलोंग कर रहा है, आप यूं लिख सकते हैं फाई बिलोंग्स टू टा। अब एन कौन सा सेट है? आप ये फर्स्ट वाला सेट देखें ए वन, क्या ए वन और नेचुरल नंबर सेम नहीं है? तो आप यहां पे ये लिख सकते हैं A one is equal to N, so n belongs to tau, hence all properties hold, which shows that tau is equal to phi A1, A2, A3, so on is topology on N, and tau and N is topological, topological space. तो ये हुआ हमारा फर्स्ट क्वेश्चन।